यस स्टूडेंट्स, अब है आपका example number third. Example number third क्या बोलता है आपका, आपको इस फंक्शन की लैप्लास इनवर्स ट्रांसफॉर्मेशन फाइंड आउट करनी है। अब देखो ये जो फंक्शन है आपका वो आपका स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है। स्टैंडर्ड फॉर्म का मतलब कि अगर एफ टी आपके पास कोई फंक्शन हो तो उसकी लैप्लास ट्रांसफॉर्मेशन क्या हो आपके पास, एफ एस। तो इस तरह से वो एफ टी फंक्शन नहीं है आपका ये जिसकी आप लैप्लास ट्रांसफॉर्मेशन जानते हो। तो इसका मतलब क्या करोगे, सबसे पहले इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखोगे। स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने के लिए देखो क्या करोगे आप, सबसे पहले तो इनको सेपरेट सेपरेट करो। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पे आपका एस है, एस अगर ऊपर हो नीचे कुछ इस टाइप की टर्म हो तो आपका कोस का लैप्लास ट्रांसफॉर्मेशन बनती है आपकी। यहाँ पे अगर कांस्टेंट हो नीचे कुछ S square A square type की टर्म हो तो वो किसकी बनती है आपकी लैप्लास ट्रांसफॉर्मेशन, साइन की बनती है। सिमिलरली यहाँ पे तो सबसे पहले तो आपने क्या ऑब्जर्व किया कि इनको आप सेपरेट सेपरेट लिखो, कितना आएगा देखो सेपरेट लिखोगे तो ये लिख दिया आपने सबको separate separate, two S divided by this minus five divided by this, four S divided by this by this. अब आपको पता है कि लैप्लास ऑपरेटर और inverse Laplace transformation ऑपरेटर क्या होता है आपके पास, लीनियर होता है, वो सबके ऊपर क्या हो जाएगा, सेपरेट सेपरेट अप्लाई हो जाएगा। तो देखो क्या आएगा, सेपरेटली अप्लाई होगा तो सेपरेटली जब आप इसको अप्लाई करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा ये। अब देखो इस फंक्शन की inverse Laplace transformation निकालनी है तो सबसे पहले क्या करो, इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लेके आओ। स्टैंडर्ड फॉर्म में लेके आने के लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले इस टू को हटाना पड़ेगा इसके पास से और इस एस स्क्वायर के साथ से फोर को हटाना पड़ेगा, तभी तो ये आपका किस फॉर्म में बनेगा, S upon S square plus A square form में बनेगा। तो देखो कैसे करोगे, यहाँ से आपने ले दिया टू कॉमन, यहाँ से आपने क्या ले दिया फोर कॉमन, तो ये क्या बन जाएगा inverse Laplace transformation of S by S square plus twenty five by four, ये बन जाएगा। अब सिमिलरली यहाँ पे देखो फाइव को निकालोगे फोर को निकालोगे इसके पास से तो कितना बन जाएगा ये, ऊपर से उन लिया फाइव नीचे से लिया आपने कॉमन फोर, तो ये बन जाएगा one by S square plus twenty five by four. ठीक है, सिमिलरली यहाँ पे फोर को हटा दो। अभी देखो यहाँ पे एस स्क्वायर माइनस में है तो माइनस भी कॉमन लेना पड़ेगा, तभी तो S square minus A square की फॉर्म बनेगी। तो क्या करोगे, ऊपर से तो लिया आपने फोर कॉमन, साथ में आपने लिया माइनस कॉमन, तो ये कितना बन जाएगा S by S square minus nine. Similarly यहाँ पे माइनस को कॉमन लोगे प्लस बन जाएगा, लेप्लास इनवर्स लगा दो इसके साथ साथ, ये कितना बन जाएगा एटीन को भी कॉमन ले दो, नीचे कितना बन जाएगा ये आपका one by S square minus nine. अब बन गया आपका ये स्टैंडर्ड फॉर्म का। तो देखो ये क्या है आपके पास S by S square plus A, तो क्या बन जाएगा S square plus A square, तो ये किसकी लैप्लास ट्रांसफॉर्मेशन होती है आपके पास, कोस ए टी। ए कितना बन जाएगा आपका five by two, five by two T minus five by four, ये किसकी लैप्लास ट्रांसफॉर्मेशन बनेगी, ऊपर कांस्टेंट है तो साइन की बन जाएगी, तो ये बन जाएगी आपकी साइन।
ए टी, ए कितना है आपका फाइव बाई टू, क्यों? क्योंकि फाइव बाई टू का स्क्वायर है और होती क्या है उसकी Laplace transformation S square plus A square, तो ये बन जाएगी five by two T. Similarly आपकी ये क्या बन जाएगी फोर, ये एस में है नीचे नेगेटिव है तो कितना बन जाएगा कोस का बनेगा ये cos hyperbolic A T, A कितना आएगा आपका थ्री टी, ये कितना बन जाएगा एटीन और यहाँ से आएगी आपकी ऊपर वन है नीचे माइनस है तो किसकी बनेगी साइन हाइपरबोलिक थ्री टी। ये आपके पास क्या आ गई inverse Laplace transformation आ गई इस फंक्शन की, ठीक है।